जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले एक ऐसी चीज की जो विशेष रूप से एक अंग्रेजी शब्द के कारण चर्चा में आई है। ये अंग्रेजी शब्द है nepotism, अर्थात परिवारवाद। आजकल bollywood में nepotism होने की चर्चा बहुत हो रही है, लेकिन nepotism क्या आरंभ क्या केवल bollywood से ही हुआ है या कुछ और भी जगह है जहां nepotism का वायरस फैला हुआ है? जहां तक इस देश की बात है तो इस देश के इतिहास का सबसे बड़ा विनाशकारी nepotism Mahabharat काल में हुआ था। ये nepotism किया था कौरवों के पिता धृतराष्ट्र ने अपने प्रिय पुत्र duryodhan के लिए, जो nepotism अर्थात परिवारवाद का एक उत्तम उदाहरण भी है। राजा महाराजाओं के सदैव ही राज सिंहासन के लिए स्पर्धा होती रहती थी, किंतु धृतराष्ट्र ने अपने पुत्र के जन्म से पूर्व ही स्पर्धा आरंभ की थी। वो चाहता था कि पांडु पुत्रों से पहले उसके पुत्रों का जन्म हो, किंतु वो हार गया। duryodhan से पहले युधिष्ठिर का जन्म हुआ। बहुत कम लोगों को ज्ञात होगा कि duryodhan के जन्म के समय जंगली जानवरों की इतनी भयानक आवाजें सुनाई देने लगी कि वो सुनकर धृतराष्ट्र के अनुज महात्मा विदुर, जो कि एक बहुत बुद्धिमान व्यक्ति थे, उनको ज्ञात हुआ कि यह विनाश का संकेत है। उन्होंने तुरंत धृतराष्ट्र से duryodhan की हत्या तक करने की विनती कर दी। किसी की बात या कोई भविष्यवाणी सुन के एक पिता अपने नवजात शिशु की हत्या करे भी तो कैसे, और विशेषतः जब वो पिता धृतराष्ट्र जैसा हो तो फिर ये तो असंभव है, क्योंकि वो पुत्र धृतराष्ट्र के अनुसार हस्तिनापुर के राज सिंहासन का उत्तराधिकारी भी था। बाल्यकाल से ही शकुनि की बातों में आके duryodhan ने अपने मन में पांडवों के प्रति सदैव घृणा का भाव रखा। जन्म के पश्चात duryodhan और दुशासन का नाम सुयोधन और सुशासन था, किंतु उनके दुष्कर्म दुराचार के कारण इतिहास ने उन्हें duryodhan और दुशासन में परिवर्तित कर दिया। बाल्यकाल से ही duryodhan ने पांडवों को क्षति पहुंचाने का और यहां तक कि उनकी हत्या करने का हर संभव प्रयास किया। विक्रोदर भीम के भोजन के प्रति रुचि का लाभ उठा के duryodhan ने भीम के भोजन में विष तो मिला दिया, किंतु ईश्वर की कृपा और नाग कन्याओं के कारण भीम सुरक्षित रहा। एक राजा होने के नाते धृतराष्ट्र तक ये बात आई भी होगी, किंतु उसने अपने पुत्र का मार्गदर्शन करना उचित नहीं समझा, क्योंकि कहीं ना कहीं वो भी पांडु पुत्रों से घृणा कर रहा था। वो भी इसलिए कि वो duryodhan के राज तिलक में बाधा उत्पन्न कर सकते थे। duryodhan ने लाक्षागृह में पांडवों को जला के मारने का षड्यंत्र किया, किंतु धृतराष्ट्र ने कोई कार्रवाई नहीं की।
द्रौपदी वस्त्रहरण भी टल सकता था, किंतु धृतराष्ट्र ने कोई कठोर निर्णय नहीं लिया और वो सभा कलंकित हुई, क्योंकि धृतराष्ट्र केवल आग से ही नहीं अपितु अपने पुत्र मोह से भी अंधा हो गया था। पितामह भीष्म, महात्मा विदुर, आचार्य द्रोण, कुलगुरु कृपाचार्य जैसे कई महानुभावों के साथ साथ साक्षात परब्रह्म स्वरूप भगवान श्री कृष्ण ने भी धृतराष्ट्र को धर्म का ज्ञान देने का प्रयास किया, किंतु धृतराष्ट्र धर्म का ज्ञान होते हुए भी और सबसे महत्वपूर्ण राजहित में आदेश देने का अधिकार होते हुए भी अपने पुत्र के अधर्म की अग्नि को और प्रज्वलित करता रहा। परम पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम पुत्र धर्म का पालन करते हुए राज सिंहासन से दूर हुए और राजधर्म का पालन करते हुए अपनी पत्नी से दूर हुए, किंतु इतना बड़ा उदाहरण समक्ष होते हुए भी धृतराष्ट्र ने राजधर्म भुलाकर केवल पितृधर्म का पालन किया। पांडवों को वनवास और अज्ञातवास प्राप्त हुआ, किंतु धृतराष्ट्र चुप रहा। duryodhan ने कहा कि वह पांडवों को एक सुई की नोक के बराबर भी जमीन नहीं देगा, किंतु इस पर भी धृतराष्ट्र मौन रहा। duryodhan ने ईश्वर को चुनौती दी, स्वयं भगवान श्री कृष्ण को बंदी बनाने का प्रयास किया, किंतु धृतराष्ट्र बस दर्शक बना रहा। महाभारत युद्ध भी टल सकता था, किंतु duryodhan के साथ साथ धृतराष्ट्र को भी यही लग रहा था कि जिस सेना में पितामह भीष्म, आचार्य द्रोण, कुलगुरु कृपाचार्य, अंगराज कर्ण, द्रोण पुत्र अश्वत्थामा और जयद्रथ जैसे रथी महारथी के साथ साथ हस्तिनापुर और भगवान श्री कृष्ण की नारायण सेना हो, उसे कोई भी पराजित नहीं कर सकता। इसी सोच के साथ धृतराष्ट्र निश्चिंत रहा और संजय द्वारा महाभारत युद्ध का कथन सुनता रहा। इतिहास का सबसे बड़ा युद्ध हुआ। कुरुक्षेत्र में महाभारत का युद्ध हुआ। कौरवों की सेना पराजित हुई। भीम ने अपने प्रण के अनुसार सौ कौरवों का वध किया। धर्म की जीत हुई, किंतु धृतराष्ट्र के मन में गदाधारी भीम के प्रति प्रतिशोध की भावना जागृत हुई। युद्ध के पश्चात धृतराष्ट्र ने भीम के साथ भेंट के समय उसे आलिंगन देके मारने का विचार किया, किंतु परम पूज्य भगवान श्री कृष्ण की दूरदृष्टि के कारण ये दुर्घटना टल गई। प्रभु श्री कृष्ण ने भीम की जगह एक पुतले को आगे किया। धृतराष्ट्र ने उसे भीम समझ के आलिंगन दिया और क्रोधवश उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। भीम के प्राण बच गए। ये वही धृतराष्ट्र है जो पांडवों पर हुए प्रत्येक अत्याचार के समय कदापि क्रोधित नहीं हुआ, लेकिन युद्ध में हुए अपने पुत्रों के वध से इतना क्रोधित हुआ कि भीम का वध करने आगे आया। अधर्म कितना भी प्रबल हो, किंतु समय आने पर धर्म की ही विजय होती है, यही बार बार सिद्ध हुआ। किंतु धृतराष्ट्र ने कभी भी अपने पुत्र मोह के जाल से स्वयं को बाहर निकालने का प्रयास नहीं किया। ईश्वर केवल साक्षी ही नहीं थे, अपितु महाभारत के इस युद्ध में सम्मिलित भी थे।
भगवान श्री कृष्ण के ईश्वरी रूप से सभी परिचित थे और जहां ईश्वर है वही धर्म है, ये ज्ञात होते हुए भी धृतराष्ट्र ने अपने पुत्र को समझा के उन्हें बचाने का प्रयास नहीं किया। nepotism के कारण ना धृतराष्ट्र का सिंहासन बचा, ना उसका पुत्र duryodhan. इतना बड़ा उदाहरण होते हुए भी आज आपको ऐसे कई धृतराष्ट्र दिखाई देंगे जो केवल अपने पुत्र मोह या अपने प्रिय व्यक्ति के प्रति लगाव के कारण सिंहासन, पद और धन के लालच में बार बार nepotism का आचरण करते हुए दिखाई देंगे। वो स्वार्थ में इतने अंधे हो जाएंगे कि वो देख नहीं पाएंगे कि ये सार्वजनिक संस्थान और सरकारी संस्थान उनकी व्यक्तिगत संपत्ति नहीं है। bollywood में nepotism है, ऐसा कई लोग चिल्ला रहे हैं, लेकिन वो जिस राजनीतिक दल का समर्थन करते हैं, क्या उसमें nepotism है क्या नहीं है? ऐसे कई धृतराष्ट्र केवल bollywood की फिल्म इंडस्ट्री में ही नहीं, अपितु राजनीति, न्याय व्यवस्था, शिक्षण व्यवस्था, वैद्यकीय व्यवस्था, खेल जगत और ऐसी कई संस्थाएं जहां पद और धन का लाभ हो, वहां बड़ी संख्या में दिखाई देंगे। ये सभी धृतराष्ट्र केवल अपने उत्तराधिकारी के हित को देश हित से बढ़कर समझेंगे। उन्हें उस संस्था या समाज से कोई लगाव नहीं होता, अपितु अपने स्वार्थ और पुत्र मोह का ही महत्व रहता है। एक पुत्र अपने पिता का उत्तराधिकारी अवश्य है, किंतु केवल व्यक्तिगत संपत्ति में, किसी सार्वजनिक या सरकारी संस्था में नहीं। कोरोना वायरस तो साल 2019 में आया और लाखों लोगों के प्राण ले लिए, किंतु nepotism का यह वायरस बहुत विनाशकारी है, जो सदियों से करोड़ों की जान ले चुका है और समाज को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा रहा है। कोरोना जाएगा कि नहीं, ये बात स्पष्ट नहीं है, किंतु nepotism का यह वायरस तब तक रहेगा जब तक मनुष्य अपने स्वार्थ का त्याग करके धर्म, सत्य और न्याय का पक्ष नहीं लेता। अब कोरोना के साथ साथ इस nepotism के वायरस को भी मिटाना है या नहीं, ये आपको तय करना है, क्योंकि विचार आपका है, ये देश आपका है। हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अवश्य लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल CREATIVESHOTS DELIGHT को अवश्य सब्सक्राइब करें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस आपको सबसे पहले मिलते रहें। हम फिर आएंगे और भी वीडियोस लेकर। तब तक जय हिंद, जय भारत।